सो हेलो बच्चों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। और यहाँ तक हमने कर लिया था, ठीक है, लास्ट वीडियो के अंदर क्या कर लिया था, ये Tissue पढ़ लिए थे, ठीक है, एनिमल और प्लांट के अंदर कौन कौन से पाए जाते हैं, ठीक है। और अभी अपन यहाँ पे देखेंगे, क्या देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे अभी दूसरा पार्ट जो आपका है, ठीक है, sub topic that is organ and organ system in plants and animal, ठीक है। तो अभी प्लांट का देख लेते हैं, ठीक है। तो आपको मैंने Tissue बताया था क्या होता है, ठीक है, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए, ठीक है। तो Tissue बताया था मैंने आपको क्या होता है, और ये हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए है, आपको सबको पता है, ठीक है। Tissue क्या होता है sir, group of similar cell होते हैं जो कि एक पर्टिकुलर फंक्शन को जो है वो कार्य को करते हैं, समझ आया। और जब वो बहुत सारे Tissue मिल जाते हैं तो वो एक ऑर्गन बनाते थे, बहुत सारे ऑर्गन जो है मिल जाते हैं organ system बनाते हैं, और फाइनली क्या बनाते हैं, कंप्लीट ऑर्गेनिज्म। ये पता आपको। प्लांट के अंदर जो Tissue होते हैं ना, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है, बहुत सारे Tissue होते हैं प्लांट के अंदर, सिंपल कम्प्लेक्स पढ़ाए थे हमने आपको, परमानेंट है ना। अब देखो कहता है कि प्लांट के Tissue जो है बहुत सारे ऑर्गन बनाते हैं, जैसे लीव्स हो गया, स्टेम हो गया, रूट्स हो गया, और यही तो organ system होता है प्लांट के अंदर, इससे ज़्यादा क्या होता है, कुछ नहीं होता, ठीक है। Each of the, uh, each of which perform a specific set of function और together organs often work to form a organ system. यानी जब बहुत सारे ऑर्गन एक साथ मिलकर काम करते हैं तो एक organ system बनाते हैं और बाद में एक पूरा ऑर्गेनिज्म, समझ आई। अब देखो vascular plant has two distinct organ system होते हैं, एक शूट सिस्टम होता है, एक रूट सिस्टम होता है। शूट सिस्टम यानी अबव the surface, जो ग्राउंड के ऊपर जो भी चीज़ें हैं ना वो सारा शूट सिस्टम, ग्राउंड के नीचे जो भी सारी चीज़ें हैं वो क्या है, रूट सिस्टम, ठीक है। तो इसका आप डायग्राम बना के आओगे, ठीक है, याद रखना, डायग्राम बना के आओगे। शूट सिस्टम के अंदर क्या आएगा सर, शूट सिस्टम के अंदर ना क्या आते हैं, दो पोर्शन आते हैं, एक तो वेजिटेटिव आता है, वेजिटेटिव वही आ गया, क्या आएगा, पत्ते, ब्रांचेस, ठीक है, ठीक है, स्टेम वगैरह, ठीक है, ब्रांचेस, लीव्स, ये सारे क्या आ जाएंगे अपने, क्या आ जाएंगे, वेजिटेटिव, क्या आ जाएगा, यानी नॉन रिप्रोडक्टिव होता है, ठीक है। और दूसरा क्या आ जाएगा सर, दूसरा आ जाएगा ना रिप्रोडक्टिव, रिप्रोडक्टिव के अंदर फ्लावर और फ्रूट आ जाएंगे जो कि रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, समझ आई। और देखो लीव्स एंड स्टेम ये सारे क्या आ जाएंगे, नॉन रिप्रोडक्टिव यानी vegetative. The shoot system generally grow above ground, ये मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पे क्या करता है, लाइट को ऑब्जर्व करता है और जो कि फोटोसिंथेसिस करता है, ये आपको पता है। और रूट सिस्टम की बात करें सर, रूट सिस्टम ना ये एंकर करता है प्लांट को, एंकर मीन्स अटैच करके रखता है उसको एक जगह पे, ठीक है, into the ground, absorb water and mineral करता है and serve as a storage site for food and is usually underground. तो ये आपने पढ़ा होगा, सिंक एंड सिंक पढ़ा होगा, प्रोडक्शन और सिंक होती है, आप सबको पता है। तो क्या होता है कि लीव के अंदर जो है वो फूड बनता है और बाद में वो जाके कहीं रूट के अंदर स्टोर हो जाता है, ये आप सबको पता होगा। तो स्टोरेज एंड सिंक पढ़ा होगा आपने कि कैसे होता है जो प्रोडक्शन होती है फूड की प्लांट के अंदर, ग्लूकोज वगैरह, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट। अब देखो यूनि यूनिसेलुलर प्लांट जो होते हैं उनके अंदर सिंगल सेल सारे काम करता है, photosynthesis, respiration, circulation, excretion. Multicellular जो होता है उनके अंदर अलग अलग जो है वो Tissue जो है वो जैसे एक्साइलम, फ्लोइम, मतलब स्पेशलाइज्ड बन जाते हैं। उनके अंदर क्या होता है, क्योंकि सेल ही एक है तो सारे काम उसी को तो करने पड़ेंगे। यहाँ पे क्या है, मल्टी सेलुलर है तो यहाँ पे अलग अलग जो है वो सेल अलग अलग काम करेंगे। जैसे एक्साइलम क्या करता था sir, xylem water and mineral का ट्रांसपोर्ट, समझ आई। फ्लोइम क्या करता था, फूड, ये आप सबको पता है, ठीक है। और the tissue form organ like root, stem, leaf, बस इतना, इसका इतना ही है, ठीक है। तो ये काफ़ी मटेरियल है आपके लिए, ठीक है, ये लिख देना और इसको जितना ज़्यादा हो सके ना इसका थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन भी कर देना, जैसे लीव्स हो गया, स्टेम्स हो गया, इसके बारे में, ब्रांचेस वगैरह, तो ये सारे शूट सिस्टम होता है। तो इसकी ये डायग्राम बना के आ जाना, समझ आई? ये डायग्राम बना के आ जाना, ठीक है। देखो इससे ऊपर, इससे ऊपर देखो, ये लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको क्योंकि ये एनाटॉमी आ जाता है। ये प्लांट ऑर्गन ये आपको पता होना चाहिए, ये आपको एनाटॉमी करने की ज़रूरत नहीं है, ये इनर स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल डायग्राम बना के आ सकते हो कि इसके अंदर टैप रूट होता है। टैप रूट वो रूट होता है जो कि अपना कहाँ से होता है सर? सर रेडिकल से। आपने पढ़ा होगा सीड जो होता है ना, सीड, एक सीड जो होता है ना, सीड, उसके दो पार्ट होते हैं। क्या होता है? एक प्लूम्यूल होता है और दूसरा रेडिकल होता है। और रेडिकल से जब अपन सीड बोते हैं ना, यानी सो करते हैं ना ज़मीन के अंदर, तो जो रेडिकल पार्ट होता है यहाँ से क्या निकलती है? रूट निकलती है। क्या निकलती है? रूट। अगर यहाँ से रूट निकलती है ना, उसको अपन क्या कहते हैं? टैप रूट। क्या कहते हैं? टैप रूट, ठीक है। और प्लूम्यूल से क्या निकलता है सर? प्लूम्यूल से ना स्टेम निकलता है। क्या निकलता है? स्टेम निकलता है। इतना याद रखना, ठीक है। और अगर कोई रूट और जो कि रेडिकल से ना निकलती है और किसी दूसरे पार्ट से निकलती है, जैसे आपने दुब ग्रास देखा होगा, दुब ग्रास देखा ना, दुब जिसको कहते हैं अपन, वहाँ पे देखा होगा जहाँ पे भी वो अटैच रहता है ना, वहाँ पे नोड से क्या हो जाती है? रूट्स तैयार हो जाती है, ठीक है। तो ये मतलब रेडिकल से थोड़ी ना हो रही, सीड से तो हो नहीं रही, सीड के पार्ट से रेडिकल से तो नहीं हो रही। अगर कोई भी रूट जो रेडिकल से ना होती हो तो उसको क्या कहते हैं सर? एडवेंटिशियस रूट। ये याद रखना, एडवेंटिशियस रूट, ठीक है, एडवेंटिशियस रूट होती है वो, ये याद रख लेना आप। तो ये इसका स्ट्रक्चर ड्रा करके आ जाना, ठीक है। रूट हेयर होते हैं जो कि एब्जॉर्प्शन करते हैं पानी का। लेटरल रूट्स यानी मेन रूट के बाद जो रूट्स होती हैं उनको लेटरल रूट्स कहते हैं। और रूट का अपेक्स जो एपिकल टर्म होता है, जैसे रूट कैप होती है, यहाँ पे क्या होती है? रूट कैप होती है जो कि प्रोटेक्ट भी करती है ना उसको, ठीक है। एपिकल बड होता है जो अपेक्स पे हो गया, ठीक है। लीफ प्राइमोडियम हो गया जहाँ से लीफ निकलता है नया, ठीक है। और इसको लीफ ब्लेड कहते हैं। पेटियोल जो डंडी होती है लीफ की, ठीक है। और दो लीफ के बीच में जो रीजन होता है उसको कहते हैं इंटरनोड, और जहाँ से लीफ राइज होता है उसको नोड कहते हैं। समझ आई? समझ आई? अब आ जाओ नीचे, तो हिंदी वाले उत्तक देख लेना Tissue क्या होता है, ठीक है। शूट सिस्टम, रूट सिस्टम, वही जड़ प्रणाली आ गया, इसमें कुछ इतना बताने की जरूरत नहीं, ठीक है। वीडियो पास करके पढ़ लेना इसको। देखो शूट सिस्टम, शूट सिस्टम दो भाग होते हैं, पौधों के जो वानस्पतिक होते हैं, ठीक है, जिसमें भाग जैसे पत्तियां, उपजी यानी शाखाएं वगैरह आती हैं, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, दूसरा क्या होता है, दूसरा क्या होता है, दूसरा क्या होता है, कहाँ गया इसमें तो ना नहीं लिखा, ये लिखा होगा यहाँ पे, ठीक है। और उपजी यानी और पौधे के प्रजनन भाग यानी Reproductive पार्ट, ठीक है, जिसमें फल और फूल आते हैं, समझ आई। अब देखो organs and organ system in animal, तो ये काफ़ी लंबा है, ठीक है, और आपको अच्छे से ध्यान से सुनना है, आपको यहाँ पे कंपैक्ट मटेरियल मिलने वाला है, ठीक है, बिल्कुल शॉर्ट है, ठीक है। तो आपको क्या पूछा है, आउटलाइन पूछी है, ठीक है। और अगर आपको आउटलाइन आती है ना तो आपको ट्वेल्व जो भी अपने क्या होते हैं organ system होते हैं अपने अंदर, ठीक है, याद रखना, उनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ट्वेल्व organ system जो होते हैं ना उनके बारे में, सभी के बारे में आपको लिखना है, समझ आई। और छोटा थोड़ा थोड़ा लिखना है, और उसके बाद जहाँ पे पॉसिबल है ना वहाँ पे डायग्राम बना के आ जाना। लिखना बेशक दो दो लाइनें तीन तीन, लेकिन अगर ट्वेल्व मार्क्स के अंदर आ जाता है ना, और आएगा ये डेफिनेटली आएगा, ठीक है, डेफिनेटली आएगा क्वेश्चन, ठीक है। तो अगर आपको आ जाता है तो आपको उसी हिसाब से लिखना है। अगर कोई पर्टिकुलर organ system पूछ दिया जाता है तब तो आपके लिए अच्छा है, तब प्रॉपर डायग्राम बनाओ, उसके बारे में एक्सप्लेन करो, ठीक है, तो उसके लिए भी सफिशिएंट मटीरियल रहने वाला है। तो यूनिसेलुलर एनिमल जो होते हैं अमीबा, पैरामीशियम, इनमें सिंगल सेल परफॉर्म करता है सारे एक्टिविटीज़, जैसे डाइजेशन, रिस्पिरेशन, ट्रांसपोर्ट, एक्सक्रीशन, सारे काम करते हैं। मल्टी सेलुलर में अलग अलग जो है वो ऑर्गन बने होते हैं, ठीक है, जो कि अलग अलग काम करते हैं, ये आप सबको पता है।
Two types of organ in an organism होते हैं, एक्सटर्नल होते हैं, इंटरनल भी होते हैं। एक्सटर्नल ऑर्गन की बात करें जैसे आपके कान वगैरह, स्किन, आईज, नोज हो गया, ठीक है। इंटरनल मतलब जो आंतरिक होते हैं, ठीक है, आंतरिक मतलब इंटरनल होते हैं, सिटेड इनसाइड द बॉडी, ठीक है। और जैसे brain, lungs, heart, liver, stomach, intestines, pancreas etcetera. और both external and internal organ में एक सिस्टम बनाते हैं जिसको organ system कहते हैं, और इसके अंदर ट्वेल्व organ system आते हैं, ये बताने की जरूरत नहीं। Integumentary मतलब स्किन वगैरह, हेयर वगैरह आगे, नेल वगैरह, Muscular System मसल के रिलेटेड, Skeletal System ढांचा आ गया, कंकाल, हड्डियाँ वगैरह, Nervous System न्यूरॉन आ गया, कार्डियोवैस्कुलर हार्ट के रिलेटेड आ गया। Lymphatic System जो होता है ये अपने को लाइक लिम्फ नोड की तरह होता है, ठीक है। और ये मतलब अंदर जो है वो चलता रहता है सिस्टम, और ये सर्कुलेटरी सिस्टम की तरह ही होता है, सर्कुलेशन होती है यहाँ पे, ठीक है। और जो कि इसका काम होता है डिफेंस करना, ठीक है। इम्यून, Immune System वही आ गया, ठीक है। Respiratory System होता है यानी सांस लेने से और फिर ब्रेक डाउन होना, ठीक है, ऑक्सीजन का यूज़ करके सिम कम्प्लेक्स फूड का सिंपल में, उसी को रिस्पिरेशन कहते हैं ना, ठीक है। सांस लेने को तो ब्रीदिंग कहते हैं, याद रखना। रिस्पिरेटरी प्रोसेस एक बहुत कम्प्लेक्स प्रोसेस होता है। Digestive System हो गया, Urinary System हो गया, Reproductive system, Endocrine System वही ग्लैंड वगैरह, ठीक है, जो कि हार्मोन्स क्रिएट करते हैं, ठीक है, यानी Endocrine System आ जाएगा। और ऑल these organ जो है वो एक साथ काम करते हैं, ठीक है। और याद रखना कि बिना इन ऑर्गन के ह्यूमन बॉडी जो है वो सर्वाइव नहीं कर सकती, समझे ना आपको। Nervous System नहीं होगा तो क्या आप जिंदा रह पाओगे? ब्रेन ही नहीं है आपके पास, समझ आई? आपके पास हार्ट ही नहीं है, समझ आई? अब, अब मुझे ये बताना कि ब्लड कहाँ बनता है, ब्लड कहाँ बनता है, इसका कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना मेरे को आंसर। और मैंने बताया भी था शायद आपको ऊपर। Some organs can work independently, लेकिन सारे के सारे नहीं कर सकते, ठीक है, एक दूसरे पे डिपेंड रहते हैं, कहीं ना कहीं से सिग्नल मिलता रहता है, ठीक है। जैसे पैनक्रिया जो है वो डाइजेशन में भी हेल्प करता है और रिलीज हार्मोन भी करता है, इंसुलिन हार्मोन करता ही है, जो कि डायबिटीज़ जो होती है यानी ब्लड लेवल जो होता है, सॉरी शुगर लेवल होता है ब्लड के अंदर, उसको कंट्रोल रखता है, ठीक है। तो जानवरों, जानवरों में कोशिका, अंग और अंग प्रणाली, कोशिका नहीं सॉरी, अंग और अंग प्रणाली, ठीक है। तो ये बता दिया मैंने कि एक कोशिका जो जीव जंतु होते हैं उनके अंदर सारे के सारे काम कौन करता है, एक सिंगल सेल करता है, यानी सिंगल कोशिका करती है। जैसे पाचन करना है, श्वसन यानी सांस लेना है, परिवहन यानी रिस्पिरेटरी आ गया, ठीक है, ट्रांसपोर्ट करना है, ठीक है, उत्सर्जन करना है, तो ये सारे काम एक ही करते हैं। लेकिन बहुकोशिकाएं जानवरों में क्या होते हैं, अलग अलग प्रकार की कोशिकाएं जो है वो एक ऊतक बनाती हैं, ऊतक मतलब Tissue बनाती हैं, ठीक है, और फिर एक समूह में जो है वो कार्य करती है, ठीक है, और उसके आगे फिर जो है वो अलग अलग ऑर्गन बनाती हैं, ठीक है, ये याद रख लेना आप, जिन्हें अंग कहा जाता है, यानी अंग बनाती है, समझ। और दो प्रकार के थे, बाहरी आंतरिक, यानी बाहरी मीन्स बाहर जो होते हैं आपके नाक कान आंख ये हो गए, समझ। आंतरिक मतलब अंदर जो होते हैं, ठीक है, जैसे मस्तिष्क हो गया, फेफड़े, हड्डे, यकृत यानी लीवर हो गया, ठीक है, पेट, आंत, ये सारी चीज़ें आती हैं। और मानव शरीर के अंदर बारह जो है वो अंग प्रणालियाँ होती हैं, ठीक है, जिसमें मैंने आपको बताया था सारे के सारे, ठीक है, हृदय प्रणाली हो गया, तांत्रिक तंत्र हो गया, ठीक है, कंकाल हो गया, ठीक है, पेशी प्रणाली हो गया, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी। और ये सारे क्या करते हैं, एक साथ काम करते हैं, ठीक है, और इनके बिना जो है वो मानव जीवित नहीं रह सकता, समझ आई। और कुछ अंग जो है वो स्वतंत्र रूप से काम कर सकते हैं, लेकिन, लेकिन अधिकांश अंग जो है वो अपने कार्यों को ठीक से करने के लिए एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, ये मैंने आपको बताया था, समझ है। जैसे यहाँ पे लिख रखा है अग्न्याशय, अग्न्याशय मतलब पैनक्रियाज जो है वो पाचन में और हार्मोन जारी करने में भूमिका निभाता है, यानी दो दो काम कर रहा है ना, समझ आए, समझ आए। तो ये आप ना अगर, अगर, अगर आपको सिंपली आता है, अगर आपको सिंपली आता है कि organ system, organ and Organ system in animal, ठीक है। तो ये आप डायग्राम ये वाला भी बना सकते हो, ठीक है, लेकिन ये वाला डायग्राम ना आपके लिए टफ हो जाएगा, तो ये मैंने आपको देखने के लिए बनाया ऐसे, जैसे ब्रेन हो गया जैसे, ठीक है, और ये हार्ट हो गया, ठीक है। तो ये कहाँ कहाँ सिचुएटेड होते हैं इसलिए बताया मैंने आपको, ठीक है, किडनीज वगैरह। अब आ जाओ अलग अलग देखते हैं, ठीक है। Integumentary system मैंने बताया था। Integumentary system क्या होता है कि प्रोटेक्शन करता है, जो इंटेगुमेंट्री मतलब कवर करने वाला। तो क्या करता है सर, सबसे बड़ी जो फर्स्ट, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस वही है, क्या है सर, स्किन है। और अगर क्वेश्चन आए नहीं कि सबसे बड़ा ऑर्गन कौन होता है, तो स्किन ही होती है, ये आप सबको पता है, ठीक है। तो Integumentary system एक सिस्टम होता है that extend over the entire surface of body, ठीक है, जिसके स्किन, हेयर, नेल्स आते हैं, ठीक है। और लार्जेस्ट ऑर्गन होता है बॉडी का, ये आप सबको पता है, क्या होता है, स्किन होता है, ठीक है। और wrapping it in a water proof and germ proof barrier, barrier मतलब एक बैरियर मतलब क्या होता है, दीवार खड़ी कर देता है जो कि वाटर प्रूफ होती है। क्या पानी जाता है आपकी स्किन के अंदर? नहीं जाता। जर्म जो है वो आसानी से नहीं जा सकते। बहुत सारे मैकेनिज्म होते हैं, आपने देखो स्वेटिंग, स्वेटिंग होती है तो वो भी एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है, ठीक है। वो टेम्परेचर को कंट्रोल करने का तरीका होता है। गर्मियों के अंदर की, गर्मियों के अंदर ही क्यों पसीना पड़ता है, ठीक है। और ये the skin, sorry, the skin is continuous होती है। Mucous membrane lining the eyelids होती हैं। आईलिड्स के अंदर क्या होता है आप देखा होगा, ठीक है। अगर आपकी आंख में कुछ चला जाता है तो लैक्रिमल ग्लैंड होता है वहाँ पे, ठीक है, वो क्या कर देता है, पानी सिक्रीट कर देता है, ठीक है। और जिसकी वजह से क्या होता है कि आपकी आंखों में से पानी निकलता है और वो बाहर आ जाता है, ठीक है। जो भी आपके आंख में जो रेत का कंकर, जो रेत का कण जाता है, नेजल चैम्बर्स होते हैं, ठीक है, म्यूकस निकलता है वहाँ पे भी, ठीक है, वो भी एक डिफेंस तरीका होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। Skin is compose of two tissues होते हैं। एपिडर्मिस जो बाहर वाली लेयर होती है, ठीक है, ये देखो यहाँ पे एपिडर्मिस वो लेयर होती है ना, इसके अंदर क्या होता है ना कि जो आपके वेस्कुलर चीज़ें होती है ना, वेस्कुलर यानी वेसल्स नहीं होती, बस इतना याद रखना, ब्लड वेसल्स नहीं होती। तो आपने देखा होगा कि आपको अगर रगड़ लग जाती है तो उसमें वहाँ पे खून नहीं आता, लेकिन डीप कट लग जाता है ना तो इसका मतलब वो डर्मिस तक चला गया है, समझ आई। तो डर्मिस के अंदर क्या होती है सर, इसके अंदर ना, इसके अंदर ना, इसके अंदर ना ब्लड वेसल्स होती हैं, समझ आई, समझ आई, याद रखना। और ये कनेक्टिव Tissue क्या लिखा है, it is formed of connective tissue of mesodermal origin, समझ आई। एपिडर्मिस बाहर वाली लेयर होती है, ठीक है, नॉन वेस्कुलर होती है, वही आ गया मैंने बताया, इसके अंदर ब्लड वेसल्स नहीं होती हैं। तो आपने देखा रगड़ लगती है तो खून नहीं निकलता, लेकिन डीप कट लग जाता है तो क्या होता है, मतलब डर्मिस तक वो कट लगा है, समझ आई, बस इतना याद रखना। और डर्मिस के अंदर क्या होता है सर, इसके अंदर ना ब्लड वेसल होती है, सिंपली इतना याद रखना बस। और ये एपिडर्मिस जो है वो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम होती है, मतलब लेयर के ऊपर लेयर होती है, याद रखना, ठीक है। मैनी लेयर्स ऑफ सेल होती हैं derived from ectoderm of the embryo, ये याद रखना, ठीक है। एक्टोडर्म से ओरिजिन होती है, आपने पढ़ा होगा एंडोडर्म, एक्टोडर्म, मेसोडर्म, अपने एम्ब्रियो की तीन लेयर होती है वो जो कि आगे जाके डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स बनाती हैं। तो वही आ गया एपिडर्मिस जो है वो कहाँ से निकलती है सर, ये जो एम्ब्रियो का एक्टोडर्म होता है वहाँ से आती है। और डर्मिस जो है वो मेसोडर्म से, यानी मेसोडर्म जो होता है किसका, एम्ब्रियो का, वहाँ से आती है। फंक्शन वही आ गया, प्रोटेक्ट करना, ठीक है, ऑर्गन को फ्रॉम मैकेनिकल इंजरी से, शेप ऑफ द बॉडी बना के रखना। अगर स्किन ही ना हो तो आपके सारे जो अंदर स्ट्रक्चर हैं वो इधर उधर नहीं निकल जाए बाहर, समझ आए। तो यानी maintain the shape of body, regulate body temperature को रेगुलेट करना, वही आगे मैंने आपको बताया था, स्वेटिंग होती है तो बॉडी टेम्परेचर कहीं ना कहीं रेगुलेट करने में हेल्प कर रही है ना। विटामिन डी फॉर्मेशन भी होती है in the presence of sunlight, skin में होती है। कोलेस्ट्रॉल होता है वहाँ पे इंपॉर्टेंट जो रोल प्ले करता है, ठीक है, याद रखना।
कोलेस्ट्रॉल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे check the entry of micro organism, ये बताया आपको, ठीक है। और एक्सेस ऑफ वाटर साल्ट को रिमूव करता है थ्रू स्वेट ग्लैंड, मैंने आपको बताया। हेयर जो होते हैं वो क्या होते हैं, एक मतलब प्रोटेक्शन एंड वार्मथ प्रोवाइड करते हैं, बस इतना याद रखना। नेल जो है, नेल का काम क्या होता है कि ताकि अपन किसी चीज़ को, किसी चीज़ को, किसी चीज़ को ग्रिप कर सके प्रॉपरली, ठीक है। और ये अपने फिंगर टिप्स को भी प्रोटेक्ट करके रखते हैं, समझ आई। अब देखो यहाँ पे लिखते हैं ना, क्या लिखा है, पूर्णांक, पूर्णांक, पूर्णांक प्रणाली, ठीक है। तो इसमें कुछ नहीं है, आपको पढ़ लेना है खुद, ठीक है। इसमें एपिडर्मिस था, डर्मिस था। सर इसके अंदर क्या होती है ना, इसके अंदर क्या होती है ना, इसके अंदर क्या होती हैं, कोशिकाएं की कई परतें होती हैं जो भ्रूण के एक्टोडर्म से प्राप्त होती है, ठीक है। ये मैंने आपको बताया था। और ये गैर संवहनी है, संवहनी है, संवहनी मतलब इसमें ब्लड वेस्कुलर जो ब्लड वेसल्स हैं वो नहीं होती हैं, और इसमें होती हैं ब्लड वेसल्स, समझ आई, समझ आई। अब देखो यहाँ पे, और ये बात कर लेना, ठीक है, बाल नाखून इनका काम क्या होता है। अब देखो Skeletal system, sir skeletal system की बात करें ना, Skeletal system मतलब कंकाल। तो सर कंकाल ना दो सौ छः हड्डियाँ होती हैं और एक फ्रेमवर्क बनाती हैं, ठीक है, जो कि अपन अगर अपना ये ढांचा दिख रहा है ना, ये जो आपकी बॉडी दिख रही है ना, ये सारी की सारी किसकी वजह से दिख रही है, Skeletal system की वजह से। अब दो पार्ट होते हैं इसके, एक्सियल और अपेंडिकुलर, मैंने ऊपर बताया था आपको, ठीक है। एक्सियल मतलब जो एक्सिस पे होता है, जिसमें अपना क्या आता है सर, हेड आता है, और जो रिब्स होती हैं, ठीक है, ये आती हैं, ये याद रख लेना, ठीक है। और जो अपनी क्या होती है, वर्टिब्रे होती हैं, वो सारी चीज़ें आती हैं। और एक्सियल के अंदर एटी बोन्स होती हैं, skull, vertebral column, ribs, breast bone etcetera. Appendicular skeletal की बात करें तो अपेंडिकुलर सर दूसरा साइड में, सर इसमें आर्म्स, लेग्स सारी चीज़ें आ जाती हैं अपनी, और ये वन ट्वेंटी सिक्स बोन्स होती हैं, बस इतना याद रखना आप, ठीक है। और Skeletal system जो है वो शेप, वैसे ये फंक्शन लिखना कि क्या हेल्प करता है ये, shape and support the body, allow it to move and protect internal organ को भी प्रोटेक्ट करता है। अगर रिब्स बनी है तो इनका तो कोई ना कोई काम होगा ना, अगर रिब्स नहीं होती तो आप उल्टा सोते तो आपका हार्ट फट जाता अंदर प्रेस होके, आपके लंग्स जो है वो फट जाते प्रेस होके। तो रिब्स जो है वो क्या करती हैं, प्रोटेक्ट करती हैं इंटरनल ऑर्गन को। समझ आई, समझ आई, तो याद रख लेना। तो इसके देख लेना कितनी कितनी हड्डियाँ होती हैं, ये मैंने आपको ऊपर भी बताया, ठीक है। अब देखो ये आ गया कंकाल प्रणाली, ठीक है। तो कंकाल प्रणाली क्या होती है, ठीक है, दो सौ छः हड्डियों से बना होता है, ठीक है, और ये एक ढांचा बनाती है, ठीक है, जो कि मजबूत लेकिन हल्की होती है, ये आप सबको पता है। दो भाग होते हैं इसके, ठीक है, और ये भैया अक्षीय कंकाल होता है, ठीक है, और परिशिष्ट कंकाल होता है, ठीक है। अक्षीय मतलब एक्सिस वही आ गया, इसमें अस्सी हड्डियाँ होती हैं, ठीक है, और इसमें एक सौ छब्बीस हड्डियाँ होती हैं। अब देखो यहाँ पे Muscular system होता है, ठीक है, मस्कुलर मतलब मसल वाला, ठीक है। तो आपको क्या होता है कि जो भी आप मूव कर पा रहे हो ना, मूव कर पा रहे हो ड्यू टू Muscular system, ठीक है। मसल टिश्यू की बात करें तो ये लॉन्ग सेल होते हैं जिनको अपन फाइबर होते हैं, उनसे बने होते हैं, और इनके अंदर क्या होती है, प्रॉपर्टी होती है कि ये कंट्रैक्ट और शॉर्टन कर सकते हैं, यानी कंट्रैक्ट और एक्सपेंड कर सकते हैं, ठीक है। Pulling different parts of the body into position, ये वही आ गया। मसल की बात करें, स्केलेटल, स्मूथ, कार्डियक बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन बता देता हूँ। स्केलेटल वही आ गया जो अपने ढांचा तैयार करते हैं, ठीक है।
Movement by pulling the bones, ठीक है, वॉलेंट्री होते हैं ये, अपने कंट्रोल में है। लेकिन स्मूथ और कार्डिक जो है ये कंट्रोल में नहीं होती, मतलब इनवॉलेंट्री है, बस इतना याद रखना। कार्डिक हार्ट के होते हैं, स्मूथ मसल अपनी लाइनिंग जो होती है, इंटरनल विसरल जो होते हैं, इंटरनल ऑर्गन जैसे stomach, intestine, urinary bladder, uterus, वहाँ पे होते हैं, ठीक है। और देखो these muscles are auto work automatically करते हैं, ठीक है, और ये काम करते रहते हैं, इनवॉलेंट्री नेचर होते हैं, वही बताया मैंने, ये दोनों इनवॉलेंट्री है, मतलब अपने कंट्रोल में नहीं है, कॉन्शियस के अंदर नहीं है, ठीक है, समझ आई, समझ आई। अब देखो मेन फीचर्स लिख रखे हैं यहाँ पे थोड़े से, स्केलेटल मसल जो होते हैं फाइबर, स्टेटर, ट्यूबुलर और वॉलेंट्री होते हैं, मतलब कंट्रोल में होते हैं अपने, ठीक है, usually attach to skeleton, smooth वही आ गया, ठीक है, नॉन स्ट्रेटिफाइड, स्पिंडल शेप होते हैं, ठीक है, यूनिन्यूक्लिएटेड होता है, सिंगल न्यूक्लियस होता है, इनवॉलेंट्री होते हैं, मतलब अपने कंट्रोल में नहीं है। और ये इनका अपना ये वाला स्ट्रक्चर ड्रा करके आ जाना, समझ आई। और जो कवरिंग वॉल होती है ना हार्ट की, उसको क्या होता है, प्लीरा बोलते हैं, अब आ जाएगा नीचे, ठीक है। पेशी प्रणाली आप देख लेना हिंदी वाले यहाँ से, ठीक है। कंकाल की मांसपेशियाँ जो कंकाल बनाती हैं, ठीक है, चिकनी मांसपेशियाँ यानी स्मूथ, और ये क्या होती हैं, इनवॉलेंट्री होती हैं, यानी अपने आप ये संचलित रूप से काम करती हैं, समझ आया, ठीक है। और इसलिए कहाँ लिखा होगा, यहाँ पे लिखा होगा, कहाँ कहाँ पाई जाती हैं ये, पेट, आंत हो गए जैसे, ठीक है, मूत्राशय हो गया, ठीक है, गर्भाशय हो गया, यहाँ पे पाई जाती है। हड्डी की मांसपेशियाँ की हार्ट की, ठीक है, कार्डिक वही हो गया, ठीक है, और नॉन स्टॉप जो है वो धड़कने में हेल्प करती है, ठीक है, कंट्रैक्शन एक्सपेंशन भी इनके अंदर पावर होती है, समझ आई। उसके बाद देखो Nervous System, Nervous System मतलब ब्रेन वही आ गया, ठीक है। तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों को बोलते हैं Nervous System, ठीक है। जिनका काम क्या होता है सर, सिग्नल भेजना, ठीक है, हाई इंटरनेट स्पीड की तरह काम करता है, ठीक है, सेंडिंग करना इलेक्ट्रिकल सिग्नल और रिसीव करना, ठीक है। और किसके थ्रू होता है ये सर, न्यूरॉन के थ्रू। न्यूरॉन की बात करें तो आपको बताया था मैंने, डेंड्राइट होते हैं, ठीक है, न्यूक्लियस होता है, ठीक है, सेल बॉडी जिसको सोमा कहते हैं, एक्सोम, एक्सॉन हिलॉक होता है और इसको एक्सॉन टर्मिनल बोलते हैं। और यहाँ पे क्या होगा, ये वाला जो रीजन है ना, ये दूसरे न्यूरॉन का यहाँ पे अटैच होता है, ये जो आपको दिख रहे हैं ना गोलू गोलू छोटे से यहाँ पे, ठीक है, और इसी को बोलते हैं सिनेप्टिक बनता है, ठीक है, यहाँ पे। और यहाँ पे माइलिन शीथ होती है, ये जो अपने श्वान सेल होते हैं ना, श्वान सेल होते हैं ना, इनके बाहर कोटिंग होती है, इसको माइलिन शीथ कहते हैं, समझ आई। नोड ऑफ रेनवियर होते हैं, ये नोड होती है, और ऐसे करके इलेक्ट्रिक सिग्नल जो होता है वो ऐसे करके जंप करके करके जाता है, समझ आई, ये याद रखना, ठीक है। स्ट्रक्चर बता दिया, ठीक है। साइटोन क्या होता है, सेंटर न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म होता है इसके अंदर। डेंड्रॉन जो है वो ब्रांचेस लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है, जो कि साइटोन से निकलते हैं, ये बता दिया मैंने आपको। और रिसीव करते हैं सिग्नल को जो दूसरे एक्सॉन से आ रहा होता है, ठीक है, समझ आई, समझ आई। और सिनेप्टिक नॉब बनाते हैं, ये मैंने ऊपर बताया था आपको, ठीक है। अब सेंसरी नर्व होती है, मोटर नर्व्स होती है और मिक्स्ड। सेंसरी मतलब जो सेंस कर रही है, जैसे मैंने आपको बताया कि आप जो है वो, आप जो है वो किसी, किसी चीज़ पे पैर रख रहे हो, जैसे आग का कोल, आग पड़ी हुई है नीचे, आपका पैर रख गया वहाँ पे, तो आपको ना सेंसरी नर्व जो है वो सेंस करेंगी और सिग्नल भेजेंगी ब्रेन को, ठीक है, क्या करेंगी, ब्रेन को सिग्नल भेजेंगी, और ब्रेन जो है वो इमीडिएट जो है फीडबैक भेजेगा उसको कि पैर हटा, तो दैट इज मोटर नर्व, समझ आई। ये देखो वहाँ लिखा है कि sensory nerve send signal to the brain from sense receptors all over the body, अलग अलग, जैसे आपको थप्पड़ मार रहा है कोई, तो आप भी उसको थप्पड़ मारोगे ना, क्योंकि आपको लगी होगी, ठीक है। तो जो सेंसरी नर्व होगी ये क्या करती है, रिसीव करती है सिग्नल, जो भी बॉडी पार्ट्स होते हैं सारे। और ये सिग्नल भेजती हैं कौन? मोटर सॉरी मोटर नर्व्स, ठीक है, ये वही आके और टेलिंग करती है मसल को कि क्या करना है तुम्हें, बता दिया मैंने आपको। और मिक्स्ड दोनों का काम करती हैं, ठीक है। उसके बाद ये देखो तंत्रिका तंत्र, आप देख लेना हिंदी वाले कि मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी जो है वो तंत्रिका तंत्र बनाते हैं अपना, ठीक है। और इनका काम क्या होता है कि सिग्नल भेजना और सिग्नल को रिसीव करना, ये बता दिया मैंने आपको, ठीक है। अब देखो न्यूरॉन का जो संरचना होता है इसमें साइटॉन होता है, डेंड्रॉन होता है, ठीक है, और अष्टतु होता है, ठीक है, ये आपको बता दिया मैंने। और बाकी इनका काम क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया कि संवेदी तंत्रि तंत्रिकाएं जो होती हैं ये पूरे शरीर में पूरे शरीर में इंद्रियां जो होती हैं रिसेप्टर्स से मस्तिष्क को संकेत भेजती हैं, मतलब उसको सिग्नल भेजती हैं। और विपरीत दिशा में जो जाने जाने वाली होती हैं उनको मोटरिक सॉरी मोटर तंत्रिकाएं कहते हैं, ठीक है। जो मस्तिष्क से संकेत भेजती हैं, यानी ब्रेन से दूसरी साइड संकेत भेजती हैं जहाँ से अपने को जहाँ से अपने को सिग्नल मिला है, समझ आई कि अपने को क्या करना है, मसल को बताती है कि आपको क्या कार्य करना है। उसके बाद देखो Cardiovascular system. Cardiovascular system मतलब कार्डियो मीन्स हार्ट और वैस्कुलर मतलब वेसल्स, यानी ब्लड वेसल्स होती हैं। तो Cardiovascular सर्कुलर सिस्टम जो है वो बॉडी का ब्लड ट्रांसपोर्ट नेटवर्क होता है, ठीक है, जिसके अंदर हार्ट, ब्लड वेसल्स, ठीक है, और ट्यूब्स लाइक स्ट्रक्चर जिनको ब्लड वेसल कहते हैं वो सारे बनाते हैं इसको, ये मैंने आपको बताया, ठीक है। Heart beat constantly to pump blood through the vessels to every part of the body, वही आ गया। और हार्ट होता है इसके अंदर, ठीक है, और एक close system of blood vessels होता है। आर्टरीज क्या होती हैं सर? आर्टरीज ना आर्टरीज ना कैरी करती हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और ये हार्ट से लेके जाती हैं, क्या करती हैं? हार्ट से लेके जाती हैं कहाँ पे सर? दूसरे ऑर्गन में, समझ आई। और वेन क्या करती हैं? दूसरे ऑर्गन से वेस्ट मटेरियल और सी ओ टू वाला ब्लड यानी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आती हैं, ये याद रखना वेन्स। और कैपिलरीज जो होती हैं वो आगे सप्लाई करती हैं, यानी फर्दर ब्रांचेस होती हैं आर्टरीज की जो कि डिलीवर करती हैं blood to all body body. यानी जैसे ये आर्टरी आती है मेन अरोटा, इसके आगे छोटी छोटी ब्रांचेस होती हैं अलग अलग जो पार्ट को आगे सप्लाई करती हैं वो कैपिलरीज होती हैं, ठीक है। अब डबल डबल सर्कुलेशन क्या होता है, तो ये देखो यहाँ से समझाएगा आपको। देखो यहाँ पे ये क्या होता है, ये अपना हार्ट है, ये क्या अपना हार्ट है, ये क्या अपना हार्ट है। अब हार्ट से क्या होता है ना, हार्ट से क्या होता है, ये देखो इधर देखो यार, ये अपना हार्ट है, ठीक है, ये अपना हार्ट है। और ये क्या होता है सर, ये राइट आर्ट्रियम होता है और ये लेफ्ट आर्ट्रियम होता है, यानी ऑरिकल बोलते हैं जिसको अपन, वेंट्रिकल होता है, वेंट्रिकल होता है। याद रखना, याद रखना, ध्यान से सुनना, याद रखना, ध्यान से सुनना। देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, सुपीरियर वेना केवा होती है, ठीक है, और इन्फीरियर वेना केवा जो है, सुपीरियर वेना केवा जो है हार्ट से ऊपर वाला जो हिस्सा है ना, यहाँ से ब्लड लेके आती है गंदा, क्या करती है, गंदा ब्लड लेके आती है। और नीचे वाला जो हिस्सा है हमारा हार्ट से, उससे यहाँ से हार्ट से नीचे बॉडी जो हमारे ऑर्गन है, यहाँ से क्या लेती है, इन्फीरियर वेना केवा ब्लड लेके आती है, और ये आता है राइट आर्ट्रियम में। फिर यहाँ से क्या होता है, यहाँ से ब्लड जाता है कहाँ पे, राइट वेंट्रिकल में, समझ आई, कहाँ पे जाता है, राइट वेंट्रिकल में। और फिर यहाँ से कहाँ जाता है सर, यहाँ से ना, यहाँ से कहाँ जाएगा सर, यहाँ से यहाँ, यहाँ से लंग्स के पास जाएगा। कहाँ से जाएगा, लंग्स के पास। और याद रखना, हम पढ़ रहे थे ना आर्टरी का काम क्या होता है सर, ओ टू वाला ब्लड लेके जाना, लेकिन जो पल्मोनरी आर्टरी होती है ना, ये सी ओ टू वाला ब्लड लेके जाती है कहाँ से, हार्ट से कहाँ की तरफ, लंग्स की तरफ।
और हमने पढ़ा था कि वीन जो होती है ना, वीन्स जो होती है ना, वीन्स जो होती है वो क्या करती थी, सी ओ टू वाला ब्लड लेके आती थी बॉडी पार्ट से कहाँ की तरफ, हार्ट की तरफ। लेकिन जब पल्मोनरी वीन की बात आती है ना, पल्मोनरी वीन की बात आती है ना, तो ये लंग्स से ऑक्सीजनेटेड वाला ब्लड लेके आती है कहाँ पे, हार्ट में। समझ आई, ये याद रखना आप। और फिर क्या होएगा, देखो यहाँ से पंप करा ब्लड, कहाँ से, राइट वेंट्रिकल से, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था उसको पंप करा किसके थ्रू, सर पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। फिर कहाँ चला गया वो, लंग्स के पास चला गया। फिर उसने क्या करा, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ दी, ऑक्सीजन एड अप कर दी। फिर यहाँ से कौन लेके आएगा, सर पल्मोनरी आर्टरी लेके आएँगी, और कहाँ पे लेके आएँगी सर, यहाँ पे लेके आएँगी, लेफ्ट, लेफ्ट आर्टरी में, यानी लेफ्ट आर्टिकल में, सॉरी ऑरिकल में लेके आएगी, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ से ये यहाँ पे वेल्व होता है, ठीक है, फिर ये चला जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में और फिर थ्रू अरोटा चला जाएगा दूसरी बॉडी में। तो ऐसे याद रख लेना। नॉर्मली जो आर्टरी होती है वो काम कौन सा करती है, ऑक्सीजन वाला ब्लड कैरी करना, लेकिन जो पल्मोनरी आर्टरी होती है वो डीऑक्सीजनेटेड कैरी करती है, बस इतना याद रखना, ठीक है। बाकी ये लिखा हुआ है। डबल सर्कुलेशन क्या हो रही है सर, डबल ही तो हो रही है, एक बार ब्लड जो है वो यहाँ से पंप होके यहाँ पे आ रहा है, फिर दूसरा जो है वो यहाँ से जा रहा है कहाँ पे, लंग्स के पास, फिर लंग्स से जो है वो फिर से ऑक्सीजन ऐड होके फिर से यहाँ पे आ रहा है। तो एक टाइप का डबल सर्कुलेशन हो रहा है, यहाँ तो एक सर्कल चल रहा है और दूसरा बॉडी के लिए भी तो जाएँगे ना, समझ आया। तो यही तो होता है डबल सर्कुलेशन होते हैं। डबल सर्कुलेशन देखो क्या बोल रही है, a circulatory system in which blood travels twice through the, twice through the heart in one complete cycle of the body is called double circulation. ये देखो ब्लड जो है वो दो रूट से जाता है, एक तो oxygenated blood and the other for deoxygenated blood. Majority of the mammal including human show double circulation show करते हैं, ये मैंने आपको बता दिया। देखो राइट पंप क्या लिखा है, the right pump send oxygenated blood to the lungs where it becomes oxygenated. हाँ, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होगा ये मैंने आपको बता दिया। ये देखो यहाँ से राइट वेंट्रिकल जो था वो ब्लड लेके जा रहा था, पंप करा, चला गया लंग्स के पास, लंग्स से जो है वो पल्मोनरी वेन लेके आएगी तो पहुँच जाएगा ये फिर से कहाँ पे, लेफ्ट आर्टरी में। फिर यहाँ से खुलेगा और यहाँ पे चला जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल के पास। और ये जो वेल्व होते हैं ना, वेल्व का काम क्या होता है, यहाँ पे वेल्व जो होते हैं इनका काम होता है ताकि ब्लड वापस ना चला जाए, समझ आए। और इसकी थिक वाल होती है, याद रखना, ये जो नीचे वाला रीजन है। और इसकी डायग्राम आप ड्रा करके आएगा तभी मैंने ये स्केच डाला हुआ है यहाँ पे, समझ आई, समझ आई। तो यही होता है, ठीक है, ये पूरा प्रोसेस होता है। और ये देखो यहाँ पे newly oxygenated blood control the body and the circulatory ensure that the body always have the high supply of oxygen and it improves the body efficiency. ये वही आगे, तो ये आप डायग्राम बना के आओगे इसकी। ये देखो यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे, ये राइट ऑरिकल आ गया, ये राइट वेंट्रिकल आ गया। राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जा रहा है सर, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू सी ओ टू रिच यानी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स के पास जा रहा है, लंग्स उसमें ऑक्सीजन ऐड कर रहा है, ठीक है, और फिर वो पल्मोनरी वेन लेके आ रही है। जनरली वेन कौन सा ब्लड लेती है, डीऑक्सीजनेटेड, लेकिन पल्मोनरी वेन कौन सा लेती है sir, O two rich blood यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड, समझ आई। और ये लेफ्ट ऑरिकल में लेके आएगा और फिर वहाँ से जो वेल्व होता है उसके थ्रू चला जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से कहाँ चला जाएगा, बॉडी में। तो ये देखो डबल सर्कुलेशन हो रही है ना, एक तो सर्कल ये बन गया अपना और दूसरा सर्कल यहाँ से बॉडी, और फिर यहाँ पे वेन जो है वो वापस लेके आएगी कहाँ पे सर, राइट ऑरिकल में। यहाँ से वेल्व खुला, फिर से यहाँ ये कंटिन्यू चलता रहता है, ठीक है। तो ये आप देख लेना इसमें, ठीक है, डायग्राम बना के आ जाना अच्छे से, और हिंदी माध्यम वाले भी पढ़ लो इसको।
उसके बाद Lymphatic System, तो मैंने आपको बताया था लिम्फ नोड्स होती हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है कि एक टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम ही होता है, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है यहाँ पे कि vessels and tissues that protect you from infection and keep a healthy balance of fluids throughout your body, ठीक है, ठीक है। अब देखो Lymphatic System organ include bone marrow आता है, थाइमस आता है, ठीक है, और लिम्फ नोड आती है, ठीक है। और lymph is another medium of circulation in human body, मैंने आपको बताया कि सर्कुलेशन होती है इसमें बहुत सारी चीज़ों की, ठीक है। It consist of two parts होते हैं, एक तो लिम्फोसाइट होते हैं यानी डब्ल्यू बी सी, ठीक है, और एक होता है कलरलेस फ्लूइड जिसको अपन प्लाज्मा कहते हैं, ठीक है। और बोथ द कंपोनेंट जो होते हैं of the lymph come from blood, और ल्यूकोसाइट जो होते हैं, ल्यूकोसाइट क्या होते हैं, ल्यूकोसाइट डब्ल्यू बी सी को बोलते हैं ना, ल्यूकोसाइट क्या होता है, हाँ ल्यूकोसाइट डब्ल्यू बी सी होता है, एरिथ्रोसाइट आर बी सी होता है, ये आप सबको पता है, ठीक है। तो W B C come out of, come out by amoeboid movement, जिसको डायपेडेसिस कहते हैं, ठीक है, तो वो इसमें फ्लो करते हैं, ठीक है। First get collected in intracellular spaces of the tissue और फॉर्मिंग Tissue फ्लूइड। अगर एक्सेस में Tissue फ्लूइड हो जाता है तो वो इंटर कर जाता है लिम्फ कैपिलरीज, और यहाँ पे ये इसको बोला जाता है लिम्फ में, क्या बोलते हैं इसको अपन, लिम्फ बोलते हैं। फिर Tissue fluid and blood are thus identical होते हैं और different from the blood in lacking RBC, क्योंकि इसमें आरबीसी नहीं होता, इतना याद रखना। प्लेटलेट भी नहीं होते इसमें। क्या होता है, क्या होता है सिर्फ, क्या होता है सिर्फ, क्या होता है सिर्फ डब्ल्यूबीसी होता है, ठीक है, याद रखना। और लिम्फ होते हैं। अब lymph containing large protein molecule होते हैं जो डाइजेस्ट करते हैं फैट को, जर्म्स को, ठीक है, फ्रेगमेंट ऑफ डेड सेल, उनको खा जाते हैं, ठीक है। मतलब एक टाइम का काम क्या कर रहा है, ये प्रोटेक्शन कर रहा है। अगर कोई बाहर से गंदी चीज़ आ जाती है, कोई एजेंट आ जाता है, ठीक है, कोई पॉइजनस सब्सटेंस आ जाता है, उसको खा जाता है, ठीक है, इतना याद रखना। और लिम्फ, ये देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये देखो यहाँ पे क्या लिखा है, Tissue fluid around the body cell seeps into the lymph capillaries, और लिम्फ कैपिलरी से वो जाता है कहाँ पे, लिम्फ वेसल में, ठीक है, इसके अंदर लिम्फ नोड्स होती हैं, ठीक है। और लिम्फ नोड्स से क्या होता है, लिम्फ जो है वो क्लीन बाई डब्ल्यू बी सी, जिसको लिम्फोसाइट भी कहते हैं, ठीक है, याद रखना, ठीक है। यानी ल्यूकोसाइट क्या होता है, डब्ल्यूबीसी होता है, और डब्ल्यूबीसी की टाइप होती है लिम्फोसाइट, मोनोसाइट, आपने पढ़ा होगा, ठीक है। और दीज वाइट सेल जो है वो eat germ cell and dead cell and also make antibodies for protecting the body from disease, ये याद रखना लिम्फोसाइट्स, ठीक है। और Lymphatic System जो है वो इसके पार्ट होते हैं, लिम्फ होता है, ठीक है, लिम्फ कैपिलरीज होती है, लिम्फ वेसल्स होती है, लिम्फ नोड्स होती है, मैंने आपको बताया, ठीक है। और इनका काम क्या होता है कि बनाते हैं, स्टोर करते हैं और रिलीज करते हैं लिम्फ को, ठीक है। और these tissues and organs called lymphatic और लिम्फोइड सिस्टम, ठीक है। फंक्शन वही आ गया कि प्रोटेक्ट करेगा अपने को, ठीक है, मिडल मैन है, ठीक है। और volume of blood by restoring the fluid that leaves it, और lymph nodes destroy foreign germs and particles, और इट आल्सो प्रोड्यूस लिम्फोसाइट्स, वही आ गया। ये आप इसका डायग्राम बना दो, समझ आई, ये वाला बना के आ जाना, ठीक है। तो देख लो यहाँ पे इसके पार्ट जो वही है, थाइमस हो गया, ठीक है, स्प्लीन ग्रेव यार्ड होगा R B S, R B C का, ठीक है, ये याद रखना। लिम्फ वेसल्स होगी, लिम्फ नोड्स होगी, अपेंडिक्स हो गया, ठीक है, अभी तो ये काम नहीं करता, ठीक है। तो ये हमारी सारे के सारे आर्गन्स आ गए Lymphatic System. अब आ जाओ और हिंदी वाले देख लेना इसको, ठीक है, वीडियो पास करके इसमें पढ़ लेना, इतना कुछ नहीं है, ठीक है, हिंदी तो आती होगी ना आपको, ठीक है, और ये आपके लिए सफिशिएंट है, ठीक है। और डायग्राम में भी ये आप चेंज कर लेना, नाम सेम ही तो रहेगा, सर्विकल लिम्फ नोड है तो इसका नाम तो वही तो रहेगा। अब आ जाओ, अब देखो Immune System, मतलब Immune System वो सिस्टम होता है जो कि इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है, ठीक है। यानी डिफेंस एक टेक्निक होती है जो कि अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट करना जो भी बाहर से अटैक हो रहे हैं, ठीक है। तो इसमें ना अपनी फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस किसको कहते हैं, स्किन को कहते हैं, ठीक है। और लाइनिंग ऑफ आई हो गया, माउथ हो गया, नोज, थ्रोट, स्टोमक, ठीक है, जो बाहर इनके लाइनिंग होती है, ठीक है। और pathogen can enter the body through the food we eat और एयर वी ब्रीथ, इससे इंटर कर सकते हैं। अब उनको उनसे बचाना भी तो है बॉडी को, तो वो बचाता कौन है, Immune System बताता है, ठीक है, याद रखना। To stop germs gaining access internal passage are lined by protective fluid such as saliva, mucus, tears, आंखों में भी आंसू होते हैं, ठीक है, और म्यूकस हो गया जैसे, ठीक है। और इवन इफ द पैथोजन अगर मैनेज, मतलब अगर वो निकल भी जाता है बॉडी के अंदर चला भी जाता है ना, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस को पास कर जाता है, तो वहाँ पे क्या मिलेगा उसको, बहुत सारे वाइट ब्लड सेल मिलेंगे जो उसको जीने नहीं देंगे, समझ आई। The immune system is run by white blood cell and which move through the blood stream, मतलब मैंने आपको बताया था वही Lymphatic System में ये फ्लो करते हैं, ठीक है, लिम्फोसाइट होते थे वहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे भी ये मूव करते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, किसको ढूंढते हैं, अगर कोई बैक्टीरिया कोई वायरस है तो उसको फिर ढूंढ के ख़त्म कर देते हैं, समझ आई। और दीज बॉडी जो है वो क्या करते हैं, क्या करते हैं, वेपन होते हैं, ठीक है, जिसको बनाते हैं, किसको बनाते हैं ये, एंटीबॉडीज़ को बनाते हैं, ठीक है, किसके अगेंस्ट, एंटीजन जो भी बाहर से आया हुआ, समझ आई। तो एंटीजन मतलब कोई भी पैथोजन आया तो वो इसको एक सिग्नल भेज देगा कि वहाँ से बंदा आ गया है, घुस गया है, ठीक है, बस उसको मारना है, तो ठीक है, तो उसके खिलाफ एंटीबॉडीज़, समझ आई। These defense chemical proteins attach themselves to the invader to identify them and enemies as enemies for white blood cell to eat, समझ आई, खत्म। तो ये आ गया Immune System. तो ये आप देख सकते हो, ये स्किन आ गई, फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस, ठीक है, लिम्फ नोड होती है, स्प्लीन, ये सारा आ जाएगा, ठीक है। Immune System के अंदर भी आप Lymphatic System को ऐड कर सकते हो, दिमाग लगाना थोड़ा सा, तो हिंदी वाले देख लेना यहाँ से, ठीक है। वही आ गया कि कीटाणुओं को जो है उनको मारना, ठीक है, रक्षा करना किसी बॉडी की, ठीक है, वही आ गया। बैक्टीरिया से, वायरस से, अन्य रोजा जो रोगजनक जो होते हैं, ठीक है, उनको पहचानना और उनको ख़त्म करना इसका काम होता है, बस इतना याद रखना। और हमारी बॉडी को जो है वो सुरक्षित, सुरक्षा प्रोवाइड करता है, ठीक है, इन सभी चीज़ों से, ठीक है। और फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस मैंने जैसे बताया, आँख होते हैं, मुंह, नाक, गले, पेट, जो अपनी स्किन होती है, ये सब फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस होती है, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे Respiratory System, ठीक है। तो Respiratory System होता है श्वासन जो सिस्टम होता है। तो Respiratory System क्या होता है, एक नेटवर्क होता है ऑर्गन एंड टिश्यू का, जो कि हेल्प करता है ब्रीदिंग से, मतलब शुरू कहाँ से होता है, ब्रीदिंग से, ठीक है। एयरवेज होते हैं, लंग्स, ब्लड वेसल्स, ठीक है। आपने देखा होगा रिस्पायरेशन जो होती है ना तीन टाइप की होती है। एक्सटर्नल रिस्पायरेशन जिसमें अपन सांस ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं, फिर इंटरनल होती है, ठीक है, चला जाता है कहाँ पे, कहाँ पे चला जाता है, ब्लड पे, ठीक है, ब्लड पे, ब्लड पे, लंग्स के मैंने बताया था ना वहाँ पे हार्ट जो है वो ब्लड भेज रहा था, तो वो हो जाएगी हमारी क्या, इंटरनल। फिर होता है एक क्या होती है, एक सेलुलर रिस्पायरेशन होती है, जहाँ पे क्या होगा, जो ऑक्सीजन कैरी करी हुई है वो सेल में चली जाएंगी, जो अपने सेल होंगे अलग अलग बॉडी पार्ट के अंदर, ठीक है। आप ये ऐसे करके बताओगे कि एयर जो है वो पास करती है नोज से नोस्ट्रिल में, नेजल कैविटी में, जहाँ पे क्या होता है हेयर और म्यूकस होता है जो कि डस्ट और इम्प्योरिटीज़ को ट्रैप कर लेता है। फिर क्या होता है, फेरेंक्स होता है, फिर विंड पाइप में चला जाता है, ठीक है। विंड पाइप जिसको ट्रैकिया कहते हैं, और ट्रैकिया क्या होता है, वहाँ पे रिंग्स होती हैं जो कि उसको बचाती हैं ताकि कोलैप्स ना कर जाए, अगर हवा ना हो तो आपस में वो मिल ना जाए। फिर लंग्स आ जाता है, लंग्स के अंदर क्या होता है, ब्रोंकस होता है, ब्रोंकियोल्स होता है, देन एल्वियोलाई होता है। यहाँ पे एक्चुअल जो है वो गैसेस का एक्सचेंज होता है, कहाँ पे, एल्वियोलाई में, ठीक है। तो ये इसके कुछ पार्ट आ गए। और लंग्स की जो बाहर एक कवरिंग होती है जो उसको प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करती है, जिसको बोलते हैं अपन प्लूरा, जो कि कार्टिलेज की बनी होती है, यानी हड्डी तो नहीं होती लेकिन कार्टिलेज की बनी होती है, समझ आएगी, फाइबर होती है एक टाइप का। Gases exchange occur based on the principle of diffusion. अब देखो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अपन सांस लेते हैं, सांस के अंदर क्या है सर, सांस के अंदर ना, सांस के अंदर ना ओ टू ज़्यादा है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ना ब्लड वेसल होंगी, क्या होंगी, ब्लड वेसल होंगी, इसके साइड में ब्लड वेसल होंगी, ब्लड वेसल होंगी। अब क्या होगा सर, मैंने बताया डिफ्यूजन, डिफ्यूजन क्या होता है कि जहाँ पे भी किसी चीज़ की हायर कंसंट्रेशन होती है वहाँ से वो मूव करती है कहाँ पे, जहाँ पे उसकी लोअर कंसंट्रेशन होती है। पता है आप सबको? यस पता है। अब देखो हायर से ये कहाँ जाएगी, लोअर में। तो यहाँ पे क्या है, लंग्स के अंदर क्या है सर, लंग्स के अंदर ना ऑक्सीजनेटेड ब्लड ज़्यादा है, नहीं सॉरी ऑक्सीजन ज़्यादा है। तो जब ऑक्सीजन ज़्यादा है तो यहाँ पे ब्लड में ऑक्सीजन कम होगी, तो यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि वहाँ से तो क्या होगा, क्या होगा, वहाँ पे पल्मोनरी वेन लेके आएँगी ना ब्लड, तो पल्मोनरी वेन ब्लड लेके आएगी, उसमें क्या था, sorry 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 pulmonary artery, P U L M O N A R Y, क्या था, पल्मोनरी आर्टरी ब्लड लेके आई थी ना। ऐसे जनरली आर्टरी कौन सा ब्लड लेती है, ओ टू वाला, लेकिन यहाँ पे पल्मोनरी आर्टरी कौन सा लेके आती है, सी ओ टू वाला। तो ये सी ओ टू वाला ब्लड लेके यहाँ पे खड़ी है बाहर, और फेफड़े जो है वो कौन सा ब्लड, सॉरी कौन क्या लेके खड़े हैं, ऑक्सीजन ज़्यादा लेके खड़े हैं। तो फिर क्या होगा, हायर से लो में कंसंट्रेशन मूव हो जाएगी, यहाँ से ये मूव कर जाएगा कहाँ पे, ये जो ऑक्सीजन था ना लंग्स के अंदर, ये मूव कर जाएगा कहाँ पे, इसके अंदर ब्लड के अंदर। और ब्लड के अंदर क्या था, सी ओ टू ज़्यादा था, क्योंकि पल्मोनरी आर्टरी सी ओ टू वाला ब्लड लेके आई थी, तो सी ओ टू के अंदर कंसंट्रेशन ज़्यादा है, तो ये मूव कर जाएगी कहाँ पे, फेफड़ों में। समझ आई? तो इसी को बोलते हैं डिफ्यूजन, और प्रिंसिपल ऑफ डिफ्यूजन के आधार पर चलता है। समझ आई? समझ आई? बस यही होता है। और फिर यहाँ से जब ऑक्सीजन इसके अंदर ब्लड के अंदर आ जाता है तो फिर इसको कैरी करके कौन ले जाता है हार्ट की तरफ, सर पल्मोनरी वेन। कौन? पल्मोनरी वेन, ये याद रखना। जनरली जो है पल्मोनरी जो वेन होती है, पल्मोनरी नहीं, जनरली जो, जनरली जो वेन होती है वो कौन सा ब्लड लेती है सर, सी ओ टू वाला, वही लेती थी, वही लेती थी। लेकिन जो पल्मोनरी वेन होती है ना, ये क्या करती है, ओ टू वाला ब्लड। कौन सा? ओ टू वाला ब्लड। कौन सा? ओ टू वाला ब्लड जो है वो यहाँ से लेके जाएगी हार्ट में। समझ आई? तो ये याद रख लेना आप, ठीक है। तो उसी को बोलते हैं अपन सेलुलर रिस्पिरेशन, ठीक है। और इसकी डायग्राम आप ये देख लोगे, सिंपल डायग्राम है, ऐसे करके बना देना, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था क्या होता है, यहाँ से नेजल कैविटी आई, सांस गया, ठीक है। ये अपना आ गया विंड पाइप, ठीक है, जिसको अपन ट्रैके बोलते हैं। फिर ये क्या होते हैं, ब्रोंकियल्स होते हैं, ब्रोंकस होते हैं, ब्रोंकस आगे फर्दर डिवाइड होते हैं ब्रोंकियोल्स में, और ये एल्वेलस होते हैं लास्ट में, ठीक है, इसके छोटे छोटे। समझ आई? समझ आई? समझ आई? दैट्स इट. अब आ जाओ यहाँ पे, और हिंदी वाले श्वसन प्रणाली देख लेना, इसमें कुछ इतना बनाने की प्रक्रिया नहीं है। जैसे हवा नाक से नासिक में जाती है, नाक गुहा हो गया, और यहाँ पे हीर और बलगम जो है वो जाल धूल और जो अलग जो चीज़ें होती हैं उनको जो है वो वहाँ पे प्रोटेक्ट करती है अपने को। और फिर उसके बाद ग्रसनी में जाता है तो विंड पाइप हो गया, ठीक है। और फेफड़े, और फेफड़ों के अंदर क्या होता है, ब्रोंक्स होते हैं, ब्रोंकियोल्स होते हैं, ठीक है, एल्वियोली होते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, गैसियस का एक्सचेंज होता है। समझ आई? समझ आई? अब देखो उसके बाद क्या आ गया कि इसके बाहर एक कवर, कवरिंग होती है जिसको फुसफुस कहा जाता है। क्या कहते हैं, जिन्हें फुसफुस कहते हैं। और बाकी इसमें कुछ नहीं है। अब Digestive System आ गया। Digestive System क्या होता है सर? Digestive System ना एक ऐसा सिस्टम होता है जो कि कम्प्लेक्स फूड को ना सिंपल में बना देता है। जैसे अपन क्या खाते हो, क्या ग्लूकोज खाते हो क्या? नहीं, अपन तो रोटी खा रहे हैं ना, और रोटी के अंदर क्या है सर? कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, फैट है, उसको ब्रेक भी तो करना है ना, तो उसी ब्रेक करने को प्रोसेस को क्या बोलते हैं, प्रक्रिया को Digestive System. समझ आया? समझ आया। देखो अपना क्या होता है सर, प्रोटीन लेते हैं, प्रोटीन किसके बने होते हैं सर? अमाइनो एसिड के। तो अपन क्या प्रोटीन डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर सकते हैं ब्लड में? नहीं ना, अपने को ना ब्रेक करना पड़ेगा, तो ब्रेक करना पड़ेगा तो उसको प्रोसेस को बोलते हैं Digestive System. यानी प्रोटीन का किसमें ब्रेक होता है? अमाइनो एसिड में, ठीक है। ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट किसमें होता है सर? ग्लूकोज में, समझ आई। और फैटी एसिड जो है वो किसमें होता है सर? ग्लिसरॉल। फैट जो होता है ना, फैट खाते हैं अपन, वो किसमें होता है? फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल बनता है, और ग्लिसरॉल जो है वो कभी भी अब्जॉर्ब नहीं होता, ये याद रखना। फैटी एसिड अब्जॉर्ब हो जाते हैं, ग्लिसरॉल नहीं होता, ठीक है। और वही प्रोसेस यानी प्रक्रिया होती है, the broken down food is then absorbed into the bloodstream from the small intestine and then nutrients are carried to each cell of the body. इसी प्रोसेस को बोलते हैं Digestive System. Digestive System के अंदर डाइजेस्टिव ट्रैक आता है जिसमें एलिमेंट्री कैनाल होती है, mouth, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine, anus. और डाइजेस्टिव ग्लैंड भी होते हैं, जैसे सैलाइवरी, सैलाइवरी ग्लैंड होता है जो अमाइलेज को सिक्रेट करता है, लीवर होता है, ठीक है, और पैनक्रियाज आपने पढ़ा पैनक्रियाटिक जूस वगैरह, लीवर बाइल जूस वगैरह, ठीक है। अब डाइजेशन कैसे होती है फूड की सर? माउथ से स्टार्ट होती है। आपने देखा होगा एक स्पोर्ट्स पर्सन होता है, एक स्पोर्ट्स पर्सन होता है, उसको ना हमेशा ग्लूकोज दिया जाता है, ग्लूकोज दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ना, क्योंकि ना जो अपना ग्लूकोज होता है ना, ये कार्बोहाइड्रेट होता है ना, इसकी डाइजेशन कहाँ से शुरू हो जाती है? माउथ से, क्योंकि यहाँ पे जो अमाइलेज एंजाइम होती है ना, ये डाइजेस्ट करती है कार्बोहाइड्रेट। और क्वेश्चन याद रखना कि जो फर्स्ट, फर्स्ट, जो फर्स्ट कंपाउंड जो जिसकी डाइजेशन शुरू होती है हमारी बॉडी के अंदर क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है। इसीलिए जो है वो ग्लूकोज दिया जाता है हमेशा, ताकि ये जल्दी जो है मुँह से ही, मुँह से ही इसकी डाइजेशन शुरू हो जाती है और ये जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है, इसीलिए उसको ग्लूकोज दिए जाते हैं, ठीक है। ओइसोफेगस, ओइसोफेगस फिर उसके बाद कहाँ जाता है? ओइसोफेगस के अंदर, फिर स्टोमेच के अंदर, वहाँ पे एचसीएल होता है जो कि न्यूट्रलाइज करता है अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह है उसमें टॉक्सिक सब्सटेंस है। फिर वहाँ पे चर्निंग होती है फूड की तीन घंटे के लिए, ब्रेकडाउन होता है यहाँ पे कम्प्लेक्स फूड का सिंपलर वन में। फिर, फिर वो चला जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, यहाँ पे कंप्लीट डाइजेशन होती है। फिर यहाँ पे क्या होते हैं, छोटे छोटे पिलाई होते हैं, ठीक है, जो कि असिमिलेशन करते हैं और अब्जॉर्प्शन करते हैं। जो भी न्यूट्रिएंट्स वगैरह होंगे ना, अमाइनो एसिड होंगे, ठीक है, उनका अब्जॉर्ब करेगा कौन सर? पिलाई। कहाँ पे होंगे सर? स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। फिर लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर चला जाएगा और वहाँ पे क्या होगा, वाटर अब्जॉर्प्शन, याद रखना। और बाद में एन, एनएस के पास एक्सक्रीशन हो जाएगा, समझ आई, बाहर वेस्ट मटेरियल, समझ आई, समझ आई। ये आप ऐसे करके इसका साइनॉप्सिस बनाओगे, ठीक है, क्योंकि मेरे पास जगह कम थी, आप इसको नीचे नीचे बनाओगे, समझ आई। ये इसका देखो यहाँ पे माउथ से इसोफेगस, स्टोमच, ये सारे के सारे लीवर हो गया, ठीक है, यकृत, पैनक्रियास, और इसका एक डायग्राम बना के आना अगर पेपर के अंदर आते हैं। माउथ का काम क्या होता है, यहाँ पे फूड ग्राइंडिंग करते हैं, अपना मिक्सिंग करते हैं, ठीक है। इसोफेगस में कंडक्ट होता है नीचे, स्टोमक के अंदर ब्रेक डाउन होता है, एसिड एंजाइम आती है यहाँ पे, तो ये सारी चीज़ें आ जाएंगी अपनी, समझ आई। तो ये पाचन क्रिया आप पढ़ लोगे बच्चा पार्टी, इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। मुंह हो गया, अन्न प्रणाली, पेट, छोटी आंत, बड़ी आंत, गुद्दा, ठीक है। और छोटी आंत को छोटी आंत क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसका डायमीटर कम होता है, वैसे लेंथ तो इसकी ज़्यादा होती है, ठीक है। और बड़ी आंत को बड़ी आंत क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका डायमीटर ज़्यादा होता है, ये याद रखना, ठीक है। तो ये आपको पता है। उसके बाद देखो Urinary System, urinary related to मतलब जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है अपना, समझ आई? ये पेयर ऑफ किडनीज होती हैं, ठीक है, यूटर, यूरेटर होता है, ठीक है, और यूरिनरी ब्लैडर होता है, यहाँ पे यूरिन स्टोर रहता है, और यूरेथ्रा जिसका थ्रू अपन बाहर फेंकते हैं, ठीक है। किडनी जो है वो किडनी क्या होती है, एब्डोमेन की एक साइड में होती है, ठीक है, क्या होती है, ऑन ईच साइड, यानी दोनों साइड पे, और ऑफ द वर्टिब्रल जो कॉलम होती है जस्ट बिलो दी डायफ्राम, ठीक है। और लास्ट टू पेयर जो है वो रिब्स के प्रोटेक्ट करते हैं इनको, याद रखना, ठीक है। लेफ्ट किडनी जो है वो थोड़ी ज़्यादा हायर होती है, ठीक है, इससे राइट वन से, ठीक है। और उसके बाद क्या लिखा है कि किडनी जो है वो किसकी तरह होती है, यहाँ पे लिखा है कनकेविटी, यानी कनकेव, कनकेव जो होता है ना, कनकेव शेप होती है समलाइंग, और the inner border called hilum बोलते हैं। ब्लड वेसल्स होती हैं, nerves, lymph duct and ureter enter to or leave the kidney at this point. यानी जो हाइलम पॉइंट होता है ना, यहाँ पे ब्लड वेसल, नर्व्स या फिर जो लिम्फ डक्ट होते हैं या फिर जो यूरेटर होता है वो इंटर करता है या लीव करता है, यानी यहाँ से निकलता है बाहर, ठीक है, समझ आई। ग्रॉस स्ट्रक्चर ऑफ किडनी जो है वो टू रीजन बताता है, एक आउटर का आउटर, आउटर रीजन जो होता है कॉर्टेक्स होता है, इनर मेडुला होता है, ठीक है। किडनी के अगर बात करें तो इसके अंदर जैसे एक्सक्रीटरी यूनिट्स होते हैं जिनको अपन क्या बोलते हैं, नेफ्रॉन। समझ आई, समझ आई। देखो urine is drained into the renal pelvis, फिर यूरेटर में यानी यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर रहता है, ठीक है। वहाँ पे स्पिंस्टर होते हैं, क्या होते हैं आप देखो ना, आप जो यूराइन होता है उसको रोक सकते हो, ठीक है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे वॉलेंट्री स्पिंस्टर लगे होते हैं। एक तो इनवॉलेंट्री होता है पहला, दूसरा वाला जो है वो वॉलेंट्री होता है, मतलब आप जब चाहो उसको एक्सक्रीट कर सकते हो, बाहर फेंक सकते हो, एलिमिनेट थ्रू दी यूरेथ्रा, ये बताया आपको। नेफ्रॉन जो होता है वो स्ट्रक्चर एंड फंक्शन यूनिट होता है किडनी का, ठीक है, और ये बोमैन कैप्सूल का बना होता है, किसका? बोमैन कैप्सूल, जिसके अंदर क्या होती है, छोटे छोटे क्या होती है, कैपिलरीज होती है, क्योंकि फिल्टर का काम करती है, याद रखना, ठीक है। द ग्लोमरस, द ग्लोमरुलस याद रखना। Bowman capsule and glomerulus are together refer to as the renal capsule और मालफिगियन बॉडी बोलते हैं दोनों को। ये देखो यहाँ पे, ठीक है, इसके अंदर क्या होगी, वेसल्स होंगी, ठीक है, एफरेंट आएंगी बाहर से जो आएंगी, और यहाँ से जो निकलेंगी एफरेंट, इफरेंट निकलेंगी, ठीक है। तो इसका ये वाला स्ट्रक्चर आप करोगे, ठीक है, ये देखो। और बोमैन कैप्सूल जो होती है ना, ये जो अपना देखो यहाँ पे स्ट्रक्चर देखो, ये देखो यहाँ पे नेफ्रॉन, ठीक है, तो इसमें पीसीटी होता है, हेनली, हेनलीस लूप होता है, डीसीटी होता है, और देन कलेक्टिंग डक्ट होते हैं, ठीक है, ये कलेक्टिंग डक्ट। और याद रखना जो अपना ये होता है ना, ये रीजन आ गया इधर देखो यहाँ पे इसका डायग्राम आप ये वाला कर लेना, ठीक है, और ये आप इसका किडनी का ऐसे करके स्ट्रक्चर भी कर लेना। ये कॉर्टेक्स रीजन होता है, बाहर इसके क्या होता है कॉर्टेक्स, ठीक है, और अंदर जो है मेडुला रीजन, ये आपको देख लेना यहाँ से, ठीक है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो रीजन होता है ये पीछे वाला, ठीक है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा अब्जॉर्प्शन होती है, जो भी मिनरल्स हैं, ठीक है, उनकी विटामिन वगैरह सारे यहाँ पे होते हैं, समझ आए। और एक्सेसिव जो ये पीसीटी होता है जो नीचे की धार में जा रहा है, और ये लूप ऑफ हेनली होता है, ठीक है, ये ऐसे करके, समझ आई, ये लूप ऑफ हेनली होता है। ये जो रीजन आ रहा है ना ऊपर से, ये पीसीटी है, जिसको अपन प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल कहते हैं, ये हेनली लूप आ गया, ठीक है। और फिर ये जो ऊपर वाली साइड रीजन जाता है इसको बोलते हैं डीसीटी, ठीक है। और बाद में क्या होती है, कलेक्टिंग डक्ट्स आ जाती हैं, ये अपनी यहाँ से निकलती है, और बाद में urethra, sorry urinary bladder and urethra में जाके स्टोर हो जाता है ब्लड, सॉरी यूरिनरी ब्लैडर में और यूरिथ्रा के थ्रू बाहर। ये ऐसे करके इसका स्ट्रक्चर बता देना, ठीक है, समझ आई, समझ आई, समझ आई। तो ये अब्जॉर्प्शन हो रही है इन चीज़ों की यहाँ से, ठीक है, अब्जॉर्प्शन हो रही है। और यहाँ पे ये एक्सेसिव एच टू ओ जो है एक्सेसिव एच टू ओ जो है इसकी एब्जॉर्प्शन हो जाती है, समझ आई। और अगर कोई चीज़ जो गंदी है उसको ये फिर से वापस यहाँ से भेज देगा कि तुम निकलो बाहर, समझ आई। तो ये देख लेना यहाँ पे, ठीक है, मूत्र प्रणाली हो गया। अब देखो यहाँ पे Reproductive system, तो Reproductive system का काम क्या होता है सर? रिप्रोडक्शन करना, देखो न्यू लाइफ को ओरिजिन करना, ठीक है। तो भैया अगर reproductive organs are different in man and women, ठीक है, और अलग अलग इनका रोल भी होता है, ठीक है। फीमेल Reproductive system की बात करें तो ये इनसाइड होते हैं बॉडी के, है ना, यूटर हो गया, जैसे यूटरस होते हैं, टू ओवरीज होती हैं, टू फेलोपियन ट्यूब्स होती हैं, वेजाइना, ब्रेस्ट होती है, द मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड होते हैं, ठीक है, और ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। और इसके साथ अपना हो जाता है फीमेल Reproductive system खत्म। मेल Reproductive system की बात करें तो सर, सर ये ना सिंपलर होता है थोड़ा और आउटसाइड द बॉडी होता है, ठीक है। टेस्टस होते हैं, इनक्लोज, इनक्लोज होते हैं, जो स्क्रोटम कवरिंग होती है उसकी, यूरिथ्रा होता है, वास डेफरेंस, सेमिनल वेसिकल्स, यहाँ पे क्या बनते हैं, स्पर्म्स बनते हैं, ठीक है, और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती हैं वो, और पेनिस वगैरह ये आ जाते हैं, ठीक है। तो वही आ गया कि एग्स गैमेट्स प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, और एग आता है, ठीक है, और स्पर्म फ्यूज़ होते हैं, फर्टिलाइजेशन होता है, जैगोट बनता है, और पूरा बाद में जाके एक बेबी जो है वो रेडी हो जाता है, समझ आई। और यहाँ पे डेवलपमेंट कहाँ पे होती है, यूट्रस में, जिसको गर्भ कहते हैं, ठीक है। तो ये आप देख लो यहाँ से, ठीक है, समझ आई। उसके बाद देखो यहाँ पे Endocrine System, तो Endocrine System क्या होता है सर? एंडोक्राइन ना एक ऐसा सिस्टम होता है जो कि प्रोड्यूस करता है, क्या करता है, सिक्रीट करता है हार्मोन को। अब हार्मोन क्या होता है सर ना, ये ना केमिकल मैसेंजर होते हैं, क्या होते हैं, केमिकल मैसेंजर होते हैं जो कि सिग्नल भेजते हैं एक जगह से दूसरी जगह को, समझ आई, ठीक है। तो these control many different bodily function, जैसे रिस्पायर करना, ठीक है, मेटाबॉलिज्म हो गया, रिप्रोडक्शन, हार्ट बीट वगैरह, ये सारी चीज़ें जो है वो कंट्रोल करते हैं कौन, हार्मोन, बस इतना याद रखना, ठीक है। और ये कभी कभी क्या होता है डायरेक्टली, देखो आपने पढ़ा होगा कि ग्लैंड जो है दो टाइप के होते थे अपने, एक तो होते थे हमारे एक्सोक्राइन होते थे, एक एंडोक्राइन होते थे। एक्सोक्राइन क्या होते हैं, जैसे कि वो थ्रू डक्ट बाहर फेंकेंगे, जैसे आपने देखा था स्वेट ग्लैंड, क्या देखा था आपने, स्वेट ग्लैंड देखा था। तो क्या होता था कि एक पाइप होती थी, पाइप के थ्रू जो है वो आपका जो स्वेट है वो बाहर जाता है। लेकिन एंडोक्राइन में ऐसा नहीं होता, एंडोक्राइन में डायरेक्टली जो सिक्रीशन होती है वो कहाँ पे शेड होती है, ब्लड स्ट्रीम में, याद रखना, ठीक है। और इसमें हमारे जी आते हैं, ठीक है, तो देखो हाइपोथैलेमस आता है, हाइपोथैलेमस मेन होता है जो कि हेडक्वार्टर होता है एक टाइप का, जैसे पिट्यूटरी होता है मास्टर ग्लैंड, ठीक है। हाइपोथैलेमस जो है वो सिग्नल भेजता है, कंट्रोल करता है, ठीक है, बाकी जो भी ग्लैंड है उनको बोलता है कि हाँ तुम ये करो, ठीक है। जैसे अगर ज़्यादा सिक्रीशन हो रही है तो ये सिग्नल भेजता है कि तुम सिक्रीशन करना बंद करो, अगर कम सिक्रीशन हो रही है, ठीक है, तो ये बोलता है कि तुम और सिक्रीशन करो, ठीक है। Hunger, mood, thirst, sleep, release, ये सारी चीज़ें दूसरे, ये देखो लिखा है the release of hormones from other gland, सारा कंट्रोल कौन करता है, हाइपोथैलेमस। पेनक्रियाज जो है वो ग्लैंड प्रोड्यूस इंसुलिन, ठीक है, that help to control blood sugar level को भी कंट्रोल करने में हेल्प करता है। थायराइड की बात करें तो थायरॉक्सिन हो गया, ठीक है, कैल्सिटोनिन, ठीक है, ट्राईथायरोडो ट्राई ट्राइडोथायरोनिन, ठीक है। तो अब इसका काम क्या होता है सर, अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाती है ना थायरोक्सिन की, तो आपको ग्वाइटर हो जाता है, आप सबने देखा होगा। पाइनियल ग्लैंड जो है वो प्रोड्यूस करता है मेलेटोनिन, ठीक है, जो कि अफेक्ट करता है आपके स्लीप को, ठीक है। और पिट्यूटरी ग्लैंड मास्टर ग्लैंड होता है, ठीक है, ये पता है आपको। और दूसरे हार्मोन की जो ग्रो सॉरी सिक्रीशन है उसको भी ट्रिगर करता है, समझ आई। और, और ट्रिगर करता है ये ग्रोथ को भी, याद रखना। और पैराथायराइड हार्मोन जो है वो control the amount of calcium, समझ आई। पीनियल बता दिया, एडर्नल ग्लैंड किडनी के ऊपर होते हैं, ठीक है। और ये दो करते हैं, एक तो होता है एड्रेनालिन और दूसरा होता है नॉर एड्रेनालिन, ठीक है। ये फ्लाइट, फ्राइट और फाइट हार्मोन किसको कहते हैं, याद रखना। यानी जब आपको किसी से लड़ना है, किसी से डर लग रहा है, तब कौन सा हार्मोन सिक्रीट होता है, याद रखना, एड्रेनालिन, याद रखना, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस जो है वो सिग्नल उसको जाता है और वो सिग्नल भेजता है। ओवरीज आ गया, ठीक है, एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन, प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है, ये फीमेल सेक्स हार्मोन, ये सारे रिलीज करते हैं ओवरीज। और टेस्टिस के अंदर, अ, मेल सेक्स के आगे टेस्टोस्टेरोन और स्पर्म प्रोड्यूस करने में हेल्प करते हैं। तो ये आ जाएगा। और ये आपका जो है वो इसका डायग्राम भी बना के आ सकते हो आप, समझ आई, ठीक है। दैट्स इट, इससे ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं। सो हिंदी वाले मीडियम वाले बच्चे देख लेना इसमें, ठीक है। तो इसमें कुछ उतना करने की ज़रूरत नहीं, आपको सिस्टमेटिक चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। पढ़ना ही है आपको, समझने में तो कोई दिक्कत तो है नहीं, सिंपल भाषा है, ठीक है। सो बाय बाय एंड मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड डे।